5 door का हमें कब से इंतज़ार हो रहा था कि थार के कितने लीक्स आ रहे हैं, कितने लीक्स आ रहे हैं, लेकिन फाइनली जो गाड़ी का पूरा यहाँ पे interior है जो आ चुका है, किस तरह का गाड़ी का interior वो रहने वाला है, गाड़ी के अंदर एक्सटीरियर में क्या कुछ चेंजेस है वो आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें जो गाड़ी के अंदर चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगी। interior के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको चेंज पूरी देखने के लिए मिलने वाली है। क्या हार्ड टॉप आने वाले हैं, क्या price रहने वाले हैं, सारा कुछ बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना। चलिए बात करते हैं thar 5 door के भाई interior और एक्सटीरियर को लेके क्या कुछ नया आपको देखने के लिए मिल रहा है इस गाड़ी के अंदर। सबसे पहले interior की बात करें तो interior में आपको इस तरह का कुछ interior जो देखने के लिए मिलने वाला है। क्या कुछ चेंजेस है इस गाड़ी के अंदर, देखिए सबसे बड़ा चेंजेस जो आपको देखने के लिए लग रहा होगा वो है इस गाड़ी का इंफोटेनमेंट। आपको बड़ा सा इंफोटेनमेंट है वो देखने के लिए मिल रहा है। जी हाँ, बड़ा इंफोटेनमेंट आपको मिलने वाला है। लगभग यहाँ पे 10 से 11 इंच का इंफोटेनमेंट गाड़ी के अंदर होने वाला है। साथ ही साथ आपको स्टीयरिंग व्हील भी देखने के लिए बड़ा या अच्छा प्रीमियम देखने के लिए लग रहा होगा। जी हाँ, ये है X U V seven double O का आपको स्टीयरिंग व्हील है देखने के लिए मिलने वाला है। साथ ही साथ अगर आप डोर की तरफ यहाँ पे देखें तो डोर की तरफ ही आपको पावर विंडो वगैरह सारे यहाँ पे स्विचेस दे दिए गए हैं। साथ ही साथ आपको पिलर पे आपको ए पिलर पे आपको यहाँ पे ग्रैब हैंडल वो भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरह का पूरा चेंजेस है जो गाड़ी के लिए अंदर देखने के लिए लग रहा है। साथ ही साथ आपको नया यहाँ पे अलग कलर का आर्मरेस्ट है वो देखने के लिए मिल जाएगा। कप होल्डर्स वहीं पे देखने के लिए मिल जाएंगे और गाड़ी के अंदर और छोटी मोटी चीज़ें हैं जो काफ़ी चेंजेस गाड़ी के अंदर करी गई हैं। जी हाँ, तो इस तरह का पूरा गाड़ी का जो इंफोटेनमेंट और interior है वो गाड़ी का पूरा रहने वाला है। डुअल टोन के अंदर जो गाड़ी का interior है पूरा आने वाला है। तो अब और क्या चेंजेस आने वाले हैं गाड़ी के अंदर? जी हाँ, ये तो है interior के अंदर जो आपको चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। सबसे बड़ा चेंजेस और आपको बता देता हूँ, अगर आप देखते हो गाड़ी के रियर सीट की तरफ तो रियर सीट पे आपको देखने के लिए मिलेगा एसी वेंट्स आ चुके हैं। तो आपको एसी वेंट्स है गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इस तरह का जो एसी वेंट का सिस्टम है पूरा गाड़ी के अंदर रहने वाला है। तो काफ़ी गाड़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो इस तरह का और हमें बूट स्पेस भी काफ़ी बड़ा है वो देखने के लिए मिल जाएगा गाड़ी के अंदर। एलईडी हेडलैम्प्स और एलईडी फॉग लैम्प वो भी देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे थोड़ा अलग देखने के लिए लग रहा होगा क्योंकि अगर आप एलईडी फॉग लैम्प को देखो तो नीचे पूरा वाइट के अंदर, तो यही आपको पूरा देखने के लिए मिलने वाला है। ये तो बस टेस्टिंग के लिए यूज़ में है, आपको जो पूरा है गाड़ी के अंदर वो ही देखने के लिए मिलेगा। मतलब आपको एलईडी के अंदर पूरा सेटअप है वो देखने के लिए मिलेगा। आफ्टर मार्केट जाके हम ये चीज़ें चेंज करवाते थे लेकिन आपको वो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम पीछे की तरफ बात करें तो गाड़ी के अंदर सबसे बड़ा चेंज है टेल लाइट्स के अंदर। टी शेप के अंदर देखने के लिए मिलेंगी टेल लाइट्स। तो इस तरह की जो हमारी टेल लाइट्स है गाड़ी की वो होने वाली है। साथ ही साथ यहाँ पे टायर आप देख रहे हो तो आप आर नाइनटीन के समथिंग में जो इसका टायर साइज़ है वो हो सकता है, कंफर्म नहीं है लेकिन हो सकता है। और रियर का बम्पर पूरा डिज़ाइन है लुक्स है पीछे, तो आपको वही पुरानी वाली थार की यहाँ पे पूरी फील है वो देने वाली है। तो रियर का कुछ इस तरह का जो लुक है वो होने वाला है।
फ्रंट में एक चीज़ अगर आपने गौर करी होगी, इसका जो ग्रिल है वो भी चेंज कर दिया गया है। रैंगलर स्टाइल बोल लो, कैसे बोल लो, तो वो आपको देखने के लिए मिलने वाला है। तो इस तरह का इसका जो ग्रिल है वो गाड़ी की पूरी चेंज हो गई है। तो इस तरह से गाड़ी की जो चेंज होने वाली। एक यहाँ पे लोगों का ये था कि गाड़ी के अंदर हमें हार्ड टॉप ही मिलेगा पूरा या सनरूफ मिल सकता है। तो जी हाँ, गाड़ी के अंदर आपको सनरूफ है वो देखने के लिए मिलेगा। पैनारोमिक सनरूफ की आप उम्मीद मत कर लेना, आपको नॉर्मल वही वाला सनरूफ है जो गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन कोई भी आपको गाड़ी के अंदर पैनारोमिक नहीं मिलेगा। और हार्ड टॉप तो छोड़ दो, हार्ड टॉप भी नहीं मिलेगा। हार्ड टॉप मिलेगा लेकिन अलग अलग वेरिएंट्स के हिसाब से देखने के लिए मिलेगा आपको। तो गाड़ी के अंदर आपको सनरूफ मिलने वाला है। अच्छी ग्रिल है जो गाड़ी के अंदर चेंज कर दी गई। एलईडी के अंदर यहाँ पे हेडलाइट्स और साथ ही साथ आपको फॉग लैंप है वो भी देखने के लिए मिल जाएगी। गाड़ी के अंदर ग्रैब हैंडल मिल जाएगा, बड़ा इंफोटेनमेंट मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको नया स्टीयरिंग व्हील है जो देखने के लिए मिल जाएगा, मतलब इसके लिए तो नया ही होगा, X U V seven double O वाला मिल जाएगा। पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको राइट साइड में डोर पे ही दे दिए जाएंगे, जो कि ड्राइवर साइड में दे दिए जाएंगे। तो इस तरह की काफ़ी चीज़ें हैं जो गाड़ी के अंदर चेंज है वो देखने के लिए मिल रही है। आपको आर्मरेस्ट वगैरह सारे कुछ चीज़ें देखने के लिए मिल रही है। डुअल टोन के अंदर आपको यहाँ पे पूरा गाड़ी का जो interior है वो देखने के लिए मिल जाएगा। पीछे की तरफ आपको रियर में सीट्स है वो देखने के लिए अच्छी मिलेंगी, साथ ही साथ आपको एसी वेंट्स है वो भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इतना कुछ पैक कर रहे हैं अभी mahindra thar 5 door के अंदर। अभी देखते हैं और क्या कुछ चीज़ें हैं जो देखने के लिए मिलने वाली है। बाकी गाड़ी के अंदर आप प्राइसिंग की बात करो तो प्राइसिंग लगभग 14 से 15 लाख तो आप मान के चलो इसका जो स्टार्टिंग price है वो रहेगा। अगर बात करें इंजन परफॉर्मेंस की तो गाड़ी के अंदर क्या कुछ आपको देखने के लिए मिलने वाला है। यहाँ पे आपको 2 लीटर का यहाँ पे टर्बो पेट्रोल इंजन है वो देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आपको 2.2 लीटर का यहाँ पे डीजल इंजन है, टर्बो डीजल इंजन वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो इतना कुछ गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेगा जो आपको 6 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो बाकी जैसे जैसे इस गाड़ी की लीक्स आती हैं तो देखते हैं और क्या कुछ पैक करती है महिंद्रा इस गाड़ी के अंदर। बाकी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। अगर आपने इंस्टा को फॉलो नहीं किया तो इंस्टा को फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है विनांश अंडरस्कोर वन। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।